हेलो दोस्तों, welcome to Dhauladhar updates YouTube channel. तो दोस्तों आज मैं आपके लिए एक बहुत ही बड़ी अपडेट इस वीडियो में लेके आया हूं HRTC Conductor Bharti के रिलेटेड। तो आप सभी के कमेंट्स भी आ रहे थे कि सर HRTC Conductor Bharti के रिलेटेड कोई अपडेट है तो आप ज़रूर बताएं। तो आज ये अपडेट आई है, तो इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि रिज़ल्ट क्यों नहीं जारी हो पा रहा है पोस्ट कोड 762 का, तो क्या कारण है और कब तक जो है इसका रिज़ल्ट जारी हो सकेगा। तो पूरी जानकारी आपको बताते हैं वीडियो पर, तो बने रहें एंड तक। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE कर दें और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आपको आगे आने वाली हिमाचल प्रदेश की हर लेटेस्ट अपडेट की नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम हमारे चैनल द्वारा मिलती रहे। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ अभी से शेयर कर दें ताकि उनको भी इस लेटेस्ट अपडेट के बारे में पता लग सके, क्योंकि मुझे काफ़ी सारे कमेंट्स भी आ रहे थे कि सर HRTC Conductor Bharti के रिलेटेड कोई अपडेट है तो आप जरूर बताएँ। तो आज ये अपडेट आई है, तो चलिए पूरी जानकारी इस वीडियो में बताते हैं आपको। हिमाचल प्रदेश पथ परिवहन निगम HRTC Conductor Bharti का परीक्षा परिणाम लटक गया है। विशेष जांच दल एसआईटी की ओर से रिपोर्ट न देने की वजह से साढ़े चार माह से प्रदेश कर्मचारी चयन आयोग परिणाम घोषित नहीं कर पा रहा है। वर्ष 2019 में पोस्ट कोड 762 के तहत HRTC में 568 पदों पर कंडक्टर भर्ती परीक्षा के लिए आयोग ने आवेदन मांगे थे। तो पोस्ट कोड आप देखते हैं कि 762 है और इसमें जो आवेदन मांगे थे इन्होंने, जो पोस्टें भरनी थी वो 568 पोस्टें इन्होंने भरनी थी। तो आवेदन मिलने के बाद आयोग ने जैसे ही लिखित परीक्षा की तैयारी की तो कोविड नाइन्टीन ने भर्ती प्रक्रिया पर पानी फेर दिया। कोरोना से थोड़ी राहत मिल तो आयोग ने 18 अक्टूबर 2020 को लिखित परीक्षा के लिए 65,000 अभ्यर्थियों को एडमिट कार्ड जारी किए, लेकिन परीक्षा महज 44,000 अभ्यर्थियों ने ही दी। तो कुछ अभ्यर्थी एबसेंट भी थे और इसका एग्ज़ाम जो कंडक्ट हुआ था वो 18 अक्टूबर 2020 को हुआ था। तो आगे इन्होंने बताया है, परीक्षा के दिन शिमला और कांगड़ा जिला के उपमंडल शाहपुर में स्थापित परीक्षा केंद्रों पर दो अभ्यर्थियों द्वारा नकल के लिए मोबाइल फ़ोन का इस्तेमाल करने और प्रश्न पत्र सोशल मीडिया पर वायरल होने का मामला सामने आया। आयोग ने इस गड़बड़ी पर तुरंत पुलिस में एफआईआर दर्ज करवाने के साथ ही संबंधित एसडीएम से रिपोर्ट मांगी। इसी बीच विपक्ष ने धांधली के आरोप लगाते हुए इस मुद्दे को उठाया तो सरकार ने डीआईजी, जो हमारे एचपी पुलिस के डीआईजी हैं, के नेतृत्व में एसआईटी का गठन कर दिया, लेकिन एसआईटी साढ़े चार माह बाद भी रिपोर्ट नहीं दे पाई है। आयोग ने लिखित परीक्षा का परिणाम तैयार रखा है। तो जो आपका HRTC का जो रिज़ल्ट है वो तो इन्होंने पूरा तैयार कर दिया हुआ है, इसमें साफ साफ बता रखा है। तो आगे बताते हैं आपको, कार्मिक विभाग से भी संपर्क किया, लेकिन अभी तक कोई जवाब नहीं मिला। प्रदेश कर्मचारी चयन आयोग के अध्यक्ष ब्रिगेडियर सतीश शर्मा ने कहा कि एसआईटी की रिपोर्ट का इंतज़ार किया जा रहा है। रिपोर्ट मिलने के बाद ही आगे की प्रक्रिया पूरी की जाएगी। तो रिज़ल्ट जो है हिमाचल प्रदेश कर्मचारी चयन आयोग ने बना दिया हुआ है, रेडी कर दिया है रिज़ल्ट को। बस इनको जो रिपोर्ट, जो एसआईटी रिपोर्ट मिलने का इंतज़ार है, अगर इनको रिपोर्ट मिलती है तो ये तुरंत ही आपका रिज़ल्ट जो है डिक्लेयर कर देंगे, क्योंकि रिज़ल्ट तैयार करके रखा गया है, बस जो एसआईटी रिपोर्ट है इसका इंतज़ार किया जा रहा है। तो आज की ये लेटेस्ट अपडेट जो मैंने आपको बताई HRTC Conductor Bharti के रिलेटेड, तो अब जल्द ही ये रिज़ल्ट जो है घोषित कर देंगे, क्योंकि अब काफ़ी समय हो गया है। तो अब जब भी रिज़ल्ट जारी करेंगे, अगर उससे पहले रिज़ल्ट जारी होने से पहले अगर हमें कोई अपडेट मिलती है तो हम आप तक पहुंचाने की कोशिश करेंगे वीडियो के माध्यम से। तो आप हमारे चैनल के साथ जुड़े रहें, चैनल को SUBSCRIBE कर लें जिन्होंने अभी तक चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है, और इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें, क्योंकि आगे भी आपको ऐसी लेटेस्ट अपडेट की वीडियो जो है मिलती रहे हमारे चैनल द्वारा। और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर से शेयर करें ताकि उनको ही पता लग सके इस लेटेस्ट अपडेट के बारे में कि पहले तो था कि एग्ज़ाम दोबारा होगा या नहीं होगा, तो अब इसमें आपको स्पष्ट हो गया है कि जो रिज़ल्ट है वो तैयार करके रखा गया है। अब जो रिपोर्ट का इंतज़ार किया जा रहा है, अगर रिपोर्ट मिलती है तो तुरंत ही उसके बाद रिज़ल्ट जो है डिक्लेयर कर दिया जाएगा। तो हमारे चैनल के साथ जुड़े रहें, आपको अगली जो लेटेस्ट अपडेट आएगी उसके बारे में बताएंगे। तो आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए अपडेट के साथ। जय हिंद, जय हिमाचल।